पूर्व पीएम एचडी देवगौड़ा के पोते Prajwal Revanna के सेक्स स्कैंडल केस में एक और पीड़िता सामने आई है। JDS की एक कार्यकर्ता ने आरोप लगाया है कि प्रज्वल ने उसका रेप किया। शिकायत में महिला ने कहा कि प्रज्वल ने बंदूक की नोक पर उसके साथ बलात्कार किया और अपने मोबाइल फोन पर वीडियो बनाया। आरोप है कि प्रज्वल उसे एमपी क्वार्टर में ले गया, जहां बंदूक की नोक पर अपराध को अंजाम दिया। धमकी भी दी कि अगर उसने किसी को भी बताया तो वह उसे और उसके पति को मार डालेगा। ये भी कहा गया कि उसका वीडियो सार्वजनिक कर दिया जाएगा। प्रज्वल पर कई महिलाओं का यौन शोषण करने का आरोप है। राज्य सरकार की एसआईटी मामले की जांच कर रही है। JDS पहले ही प्रज्वल को पार्टी से सस्पेंड कर चुकी है। महिला राजनेता ने पुलिस को बताया है कि वह अक्सर विधायकों और सांसदों के साथ लोगों के मुद्दों को उठाती थी। दो हज़ार इक्कीस में उन्होंने कॉलेज के छात्रों के छात्रावास की सीटें बढ़ाने का मुद्दा उठाया। वह छात्राओं की शिकायत लेकर Prajwal Revanna से मिलने उनके सांसद आवास हासन पहुंची। महिला ने बताया कि ग्राउंड फ्लोर पर कई लोग बैठे थे, वह भी वहां जाकर बैठ गई। भीड़ काफी थी। एक कर्मचारी ने आकर उसे पहली मंजिल पर जाने को कहा। उसे ऊपर एक कमरे में बैठाकर वहीं प्रज्वल का इंतजार करने को कहा गया। प्रज्वल ने नीचे बैठे सभी लोगों से मुलाकात की और सबको वहां से निकाल दिया। महिला ने बताया कि प्रज्वल अकेले कमरे में आए और दरवाजा बंद कर लिया। वह डरकर सोफे से खड़ी हो गई। उसने प्रज्वल के दरवाजा बंद करने का विरोध किया तो उसने कहा कि लोग आकर डिस्टर्ब करेंगे, उसकी बात नहीं हो पाएगी, इसलिए वह दरवाजा बंद कर रहा है। महिला ने बताया कि प्रज्वल अकेले कमरे में आए और दरवाजा बंद कर लिया। वह डरकर सोफे से खड़ी हो गई। उसने प्रज्वल के दरवाजा बंद करने का विरोध किया तो उसने कहा कि लोग आकर डिस्टर्ब करेंगे और उनकी बात नहीं हो पाएगी, इसलिए वह दरवाजा बंद कर रहा है। महिला ने बताया कि मुझे प्रज्वल की हरकत का कतई अंदाजा नहीं था। वह आकर मेरे बगल में सोफे पर बैठ गया। मुझे हिचकिचाहट हुई। मैंने उससे बात करनी शुरू की तो उसने मेरे कमर पर हाथ रखा। मैंने विरोध किया तो उसने मुझसे कहा कि मेरे पति की वजह से मेरी मां को विधानसभा चुनाव लड़ने के लिए टिकट नहीं मिला। महिला ने आरोप लगाया कि प्रज्वल ने मुझे लालच दिया कि अगर मेरे पति को राजनीतिक रूप से आगे बढ़ना है तो मुझे उसका पालन करना होगा, उसकी शारीरिक जरूरतों को पूरा करे। जब मैंने इनकार कर दिया तो उसने मुझे धमकी देते हुए कहा कि उसके पास एक बंदूक है और वह मुझे और मेरे पति को नहीं छोड़ेगा। फिर उसने मेरे शरीर के सारे कपड़े उतार कर अपने मोबाइल फोन पर रिकॉर्डिंग की, मेरा रेप किया। उसने इस वीडियो को लीक करने की धमकी भी दी। उसे जब भी जरूरत पड़ी अपनी शारीरिक जरूरतों को पूरा करने के लिए मुझे मजबूर किया।
कर्नाटक के मुख्यमंत्री सिद्धारमैया ने शुक्रवार को बताया कि Prajwal Revanna के खिलाफ रेप का मामला दर्ज कर लिया गया है। यह केस एक महिला के बीस साल के बेटे की शिकायत के आधार पर दर्ज किया गया है। उसका कहना है कि प्रज्वल के पिता जेडीएस विधायक एच डी रेवन्ना और उसके करीबी सतीश बबन्ना ने उनकी मां का किडनैप किया। सिद्धारमैया ने कहा कि उन्होंने पुलिस को पीड़ित की पहचान करने, उसका पता लगाने, उसे सुरक्षा देने का निर्देश दिया है। एक पुलिस सूत्र ने बताया कि सतीन को गिरफ्तार कर लिया गया है, उससे पूछताछ जारी है। महिला तीन बच्चों की मां है और उसका अपहरण मैसूरू जिले के कृष्णा राजा नगर स्थित उसके आवास से किया गया था। सांसद Prajwal Revanna से कथित तौर पर संबंधित कई अश्लील वीडियो क्लिप हाल ही के दिनों में सामने आए हैं। वह हासन लोकसभा क्षेत्र से एनडीए उम्मीदवार हैं, जहां छब्बीस अप्रैल को मतदान हुआ था। उसके बाद वह राजनयिक पासपोर्ट पर विदेश चले गए थे।